हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? होप है गाइस आप सब ठीक होंगे। तो गाइस आज की जो वीडियो है उसमें हम बात करने वाले हैं कि आप पोस्ट ऑफिस की चेकबुक को किस तरह इशू करवा सकते हैं। गाइस इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर आप पोस्ट ऑफिस का एटीएम कार्ड को इशू करवाना चाहते हैं तो वो आप किस तरह करवा सकते हैं। तो ये वीडियो गाइस आपको ऊपर आई बटन में देखने के लिए मिल जाएगी, वहां जाकर आप इस वीडियो को देख सकते हैं। तो आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपको चेकबुक को किस तरह आप इशू करवा सकते हैं आज की वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ। तो बिना देरी किए हुए गाइस वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। हमेशा की तरह गाइस वीडियो पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इसका बेल आइकन बटन दबा दीजिए, क्योंकि इसी तरह की लेटेस्ट इंफॉर्मेशन मैं हमेशा आपके लिए लेके आती रहूंगी। तो चलते हैं गाइस अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पर।
तो गाइज आपको फ्री में चेकबुक अप्लाई करने के लिए ये फॉर्म को फिल करना पड़ेगा। इस फॉर्म का जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां पर जाके आप इसे डायरेक्ट ओपन करके डाउनलोड कर सकते हैं। इस फॉर्म को डाउनलोड कर लेने के बाद जब आप इसे ओपन करेंगे तो इस फॉर्म को आपको फिल करना है। तो आइए मैं आपको बता देती हूँ कि आपने किस तरह इस फॉर्म को फिल करना है। सबसे पहले तो यहाँ पर आपने डेट डाल देनी है जिस डेट को आप फॉर्म फिल कर रहे हैं। यहाँ पर आपने जो है पोस्ट ऑफिस के बैंक का नाम फिल कर देना है। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपने जो है सेविंग अकाउंट नंबर फिल कर देना है। जो आपका सेविंग का अकाउंट नंबर है वो यहाँ पे आपने फिल कर देना है। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपने जो है अपना नेम लिख लेना है। नेम के बाद यहाँ पे जो लास्ट में है ये फुल एड्रेस, यानी यहाँ पे आपने जो अपना फुल एड्रेस है यहाँ पे फिल कर देना है। ये वाला जो एड्रेस जो आप फिल करोगे बिल्कुल आपने सही फिल करना है, क्योंकि इसी एड्रेस पे जो है आपको चेकबुक डिलीवर्ड होगी। उसके बाद यहाँ पर आपने अपने सिग्नेचर कर देने हैं। ये लास्ट वाला जो पोर्शन है ये आपने छोड़ देना है, ये पोस्ट ऑफिस के डिपार्टमेंट के लिए है, इसमें आपका कोई काम नहीं है। तो इसके बाद गाइस जैसे ही आप ये पूरा फॉर्म फिल कर लेंगे, इस फॉर्म को आपने पोस्ट ऑफिस में सबमिट करवा देना है जहां पर आपका सेविंग अकाउंट है। इस फॉर्म को सबमिट करवा देने के बाद 15 डेज तक जो आपकी चेकबुक है आपके घर में डिलीवर्ड हो जाएगी Free Of Cost. इसके लिए आपको कोई पैसा नहीं देने पड़ेगा, Free Of Cost जो है आपकी चेकबुक आपके घर में डिलीवर्ड हो जाएगी। तो, तो ये थी गाइस छोटी सी इंफॉर्मेशन जिसकी हेल्प से आप जो है चेकबुक फ्री में ऑर्डर कर सकते हैं।
होप है गाइस वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अभी के लिए गाइस इतना ही, बाय बाय।